दोस्तों, आज की वीडियो में हम तीसरे, चौथे और पांचवें महीने में गर्भवती महिला में बेटा होने के कौन से सटीक लक्षण दिखाई देते हैं, जिससे कि आप एक अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं कि आपकी होने वाली जो संतान है वो एक लड़का होगा या लड़की होगी। दोस्तों, कोई भी लक्षण देखिए हंड्रेड परसेंट नहीं होता और साइंटिफिकली इनका कोई भी लॉजिक नहीं होता, केवल ये आपकी जिज्ञासा को दूर करने के लिए बनाई गई वीडियो है और उसी को ध्यान में रख के इन वीडियो को देखा करें। दोस्तों, उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। सबसे पहले लक्षण की बात करें तो दोस्तों देखिए, तीसरे, चौथे और पाँचवें महीने तक गर्भवती महिला में कई सारे हार्मोनल चेंजेस देखने को मिलते हैं, जिसमें से देखिए खाने पीने में काफ़ी सारे चेंजेस दिखाई देते हैं। अगर आपको खाने पीने की चीज़ों में कोई भी टेस्ट नहीं आता, यानी आपका मुंह थोड़ा सा कड़वापन लगता है, यानी अगर आप जो भी खाते हैं तो उसमें आपको ज़्यादा अच्छा टेस्ट नहीं लगता है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। दूसरा लक्षण है दोस्तों, आपके बालों में देखिए काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं। अगर आपके बाल रूखे, ड्राई, बहुत ज़्यादा मतलब जैसे झड़ रहे हैं थर्ड मंथ में, तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपके बालों में बहुत अधिक शाइन आ गई है, बहुत अच्छे हो गए हैं, तो ये, और अगर आपके बालों में थोड़ा सा ऑयलीपन है, यानी तेलीय हो गई है, बाल आपके ऑयली हो गए हैं, तो ये लक्षण देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। अगला लक्षण बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, अगर आपको चौथे महीने के आखिर में या पांचवें महीने के शुरुआत में ही अगर अपने बच्चे की मूविंग आपको फील होने लग गई है, तो ये लक्षण बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपको बहुत जल्दी मतलब अपने बच्चे की मूविंग फील होने लग गई है, तो ये लक्षण बेबी गर्ल होने का माना जाता है। दोस्तों, साथ ही जो फर्स्ट अल्ट्रासाउंड होता है उसमें आपको बच्चे की हार्ट बीट देखनी है, यानी जो एफ एच आर लिखा होता है, अगर 140 से नीचे है तो माना जाता है कि आपको बेबी बॉय होगा। वहीं पर अगर आपको 140 से प्लस है यानी ज़्यादा है तो माना जाता है कि आपको लड़की होगी। साथ ही दोस्तों ये लक्षण आपको खुद नोटिस करना है। अगर आपको अपने बच्चे की देखिए मूविंग फील हो रही है, यानी हलचल आपको महसूस हो रही है, तो वो दिन में देखिए अगर छः से आठ मतलब आठ बार, छः से आठ बार अगर वो किक करता है या मूविंग करता है तो ये लक्षण बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर इससे ज़्यादा अगर आपको उसकी हलचल महसूस हो रही है, छः सात बार से ज़्यादा महसूस होने लग रही है, तो ये लक्षण बेबी गर्ल होने का माना जाता है।
अगर
माना जाता है कि लड़कियां बहुत ही चंचल होती हैं और बहुत जल्दी हलचल शुरू कर देती हैं और बहुत ज़्यादा हलचल करती हैं। तो दोस्तों आप अपने बच्चे की हलचल से, मूवमेंट से भी पता कर सकते हैं कि आपको लड़का होगा या लड़की होगी।
अगला लक्षण बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, तीसरे चौथे महीने में देखिए हार्मोनल चेंजेस के कारण बहुत सारी गर्भवती महिलाओं में देखिए फेस पर बहुत सारे जो अनचाहे बाल होते हैं, स्किन में बहुत सारे बदलाव देखने को मिलते हैं। अगर आपके मतलब फेस पर, हाथों पे अगर अनचाहे बालों की ग्रोथ बढ़ने लग गई है तो ये लक्षण बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो कर रही है और आपके हाथ पैर बहुत ज़्यादा सुंदर सॉफ्ट हो गए हैं तो ये लक्षण देखिए लड़की होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपकी स्किन में पिंपल्स, कील मुहासे निकल आए हैं तो ये लक्षण बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण भी बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, जब घर में लड़का होता है तो बहुत से देखिए एसिड हार्मोन्स बनने लगते हैं गर्भवती महिला में, जिस वजह से आपके सिर में दर्द रहता है या फिर आपको एसिडिटी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, यानी आपके सीने में जलन होना, खट्टी डकारें होना। अगर इस तरह की प्रॉब्लम अगर आपको हो रही है और हल्का फुल्का आपके सिर में भी दर्द रहने लग गया है तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपको प्रेगनेंसी के पाँचवें महीने में अगर आपको अपने बच्चे की जो मूविंग है अगर नाभि के निचले वाले हिस्से में अगर महसूस होती है तो यह लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। यानी नाभि के निचले वाले हिस्से में राइट साइड में अगर आपको अपने बच्चे की मूविंग ज़्यादा फील होती है तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपको अपने मूड में बहुत ज़्यादा बदलाव दिखाई दे रहा है, यानी आपको छोटी छोटी बातों पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लग गया, यानी चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा हो गया, यानी कोई भी छोटी बात होती है तो आप उसमें बहुत जल्दी गुस्सा हो जाते हैं, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, तीसरे महीने से ही अगर आपकी टमी दिखने लग गई है तो ये लक्षण भी बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर माना जाता है कि अगर आपका पेट पहले जैसा ही है थर्ड मंथ में, फोर्थ मंथ में, तो ये लक्षण बेबी गर्ल होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपको तीसरे चौथे महीने में अगर बहुत ज़्यादा मतलब यूरिन की प्रॉब्लम हो रही है, यानी आपको बार बार पेशाब जाना पड़ता है और आपके यूरिन का कलर बहुत ज़्यादा डार्क येलो है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपके यूरिन में मतलब पहले जैसा ही कलर है या आपको हल्का लाइट कलर में दिखाई दे रहा है तो ये लक्षण देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर तीसरे चौथे महीने में गर्भवती महिला को बहुत ज़्यादा नींद आती है, आलस आता है, तो ये लक्षण देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। वहीं पर आपको नींद बहुत कम आती है, यानी आपकी नींद बार बार डिस्टर्ब होती है, आपको चैन की नींद नहीं आती है और कोई भी काम करने में आपको आलस नहीं आता है, तो ये लक्षण देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। दोस्तों, ये काफ़ी सारे हमने आपको लक्षण बताए हैं जिससे आप एक अनुमान ज़रूर लगा सकते हैं। साथ ही दोस्तों, अगर आपके ये तीसरा, चौथा और पांचवा महीना चल रहा है तो आप में जो सिम्टम्स है आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएँ ताकि हम आपको और अच्छे से मतलब सटीक लक्षणों की जानकारी दे सकें। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें। आप सभी।